नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस video में। आज हम पढ़ने वाले हैं तुगलक वंश के बारे में। हम इन्हें प्रश्नों के माध्यम से पढ़ेंगे जिससे काफ़ी इजी हो जाएगा और हम धीरे धीरे इनके बारे में चर्चा भी करते जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। अगर आपको प्रश्नों का सही जवाब आता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा। पहला जो प्रश्न है, तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? मुहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, नासिरुद्दीन तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी? सही जवाब है गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, इसके बारे में अध्ययन करते हैं। तुगलक वंश की स्थापना खिलजी वंश गयासुद्दीन तुगलक ने, ठीक है, और खिलजी वंश के कौन थे? नासिरुद्दीन खिलजी को मारकर 1320 में की थी। ठीक है, और 3 सितंबर 1320 को गयासुद्दीन तुगलक delhi sultanate की गद्दी पर बैठा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाजी की उपाधि धारण करने वाला पहला सुल्तान कौन था? मुहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, नासिरुद्दीन खिलजी या अलाउद्दीन खिलजी? देखो सुल्तान तो बहुत बने थे, लेकिन जिसने गा, गाजी की जिसने उपाधि धारण की थी वो था कौन? गयासुद्दीन तुगलक। थर्ड क्वेश्चन है, गयासुद्दीन जो तुगलक वंश के समय डाक विभाग का अधिकारी होता था, बरीद आ मुमलिक, आ, मलिक उल गाजी, सदर आ रियासत या सर ए जहांदार? सही जवाब है बरीद आ मुमलिक। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कब हुई? 1326 में, 1320 में, 1325 में या 1321 में? तो सही जवाब है 1325 में। ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु 1325 में बंगाल अधिनियम से लौटते समय जो रास्ते में अफगान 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 सॉरी अफगान अफगानपुर पड़ता था वहां पर हुई। वहां पर जो इनके पुत्र थे जोना का, मुहम्मद बिन तुगलक ने इनके लिए मंडप तैयार किया था। ठीक है, और क्या होता है कि वो मंडप के गिर जाने से गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई, उसके नीचे दबकर मर गए थे। ऐसा माना जाता है कि सत्ता हासिल करने के लिए यह मंडप उसके पुत्र जोना का मुहम्मद बिन तुगलक के द्वारा गिराया गया था। ठीक है, पूरा पता नहीं लेकिन ऐसा माना जाता है। ठीक है, और एक और कथन है इसके उसमें, इसमें ऐसा भी कहा जाता है कि गयासुद्दीन तुगलक के प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया, ठीक है, के साथ संबंध अच्छे नहीं थे। इस कारण दिल्ली आने से पहले गयासुद्दीन ने निजामुद्दीन औलिया के पास संदेशा भिजवाया था कि मेरे आने से पहले वो दिल्ली छोड़कर चला जाए। इस बात पर निजामुद्दीन औलिया ने कहा था कि दिल्ली अभी दूर है और सुल्तान के दिल्ली पहुंचने से पहले कहाँ पर अफगानपुर में उनकी देह जो डेथ हो गई।
ठीक है, नहरों का निर्माण करने वाला पहला शासक कौन था जिन्होंने नहरों का निर्माण कराना प्रारंभ किया? फिरोज शाह तुगलक, मुहम्मद बिन तुगलक, बलबन या गयासुद्दीन तुगलक। ये था गयासुद्दीन तुगलक। छठा है, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के बाद कौन delhi sultanate का सुल्तान बना? मुहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या खिज्र खां? तो सही जवाब है मुहम्मद बिन तुगलक बना। जो जौनक था इनका पुत्र गयासुद्दीन तुगलक का, वो मुहम्मद बिन तुगलक की उपाधि धारण करके delhi sultanate का सुल्तान बना था। ठीक है, कब बना? 1325 में इनकी मृत्यु के बाद में। मध्यकालीन भारत के सभी सुल्तानों में सबसे ज्यादा शिक्षित एवं विद्वान व्यक्ति था बलबन, मुहम्मद बिन तुगलक, अकबर या अलाउद्दीन खिलजी। सही जवाब है मुहम्मद बिन तुगलक। आठवां प्रश्न है, सॉरी इसके हम चर्चा कर लेते हैं। लेकिन मुहम्मद बिन तुगलक की योजनाओं, कृत्यों और दूसरों के सुख दुख के प्रति उपेक्षा भाव रखने के कारण इसे रक्त पिपासु, पागल, स्वप्नशील कहा है या पागल बादशाह भी इसको कहते थे, क्योंकि इसने जितनी भी योजनाएं शुरू की वो या तो गलत समय पे शुरू की या गलत तरीके से शुरू की, सारी की सारी योजनाएं क्या रही, असफल रही। इसी कारण से पागल बादशाह के नाम से जाना जाता था। ठीक है, कुछ योजनाएं मैं बता रहा हूं आपको, जैसे दोआब में कर वृद्धि। दोआब एक उपजाऊ जगह थी, लेकिन जिस समय इन्होंने टैक्स लगाया वहां पर, उस टाइम में वहां क्या हुआ, अकाल पड़ गया। ठीक है, और वहां की जनता कर देने में असमर्थ हो गई, इसके कारण ये योजना भी उनके विपरीत रही। ठीक है, बात करते हैं राजधानी परिवर्तन की। ठीक है, अब इन्होंने जो दिल्ली राजधानी थी इसका परिवर्तन कहाँ कर दिया, देवगिरी यानी दौलताबाद में। अपनी सुविधा के माध्यम से भाई केंद्र जो जो देवगिरी थी, दौलताबाद जिसका नाम रखा था, वो बीचों बीच पड़ती थी। लेकिन वहाँ भी क्या हुआ कि इन्होंने जो दिल्ली के सभी दरबारी दुकान है सबको एक साथ ही वहाँ ले गए। ठीक है, तो एक जगह से दूसरी जगह एक साथ जाना, ठीक है, लेकिन जहाँ जो दिल्ली के लोग थे तो उनको वो जगह पसंद नहीं और दोबारा वो वहाँ लौट आए। ठीक है, तो ये योजना भी उनकी असफल रही। सांकेतिक मुद्रा का चलन, इन्होंने सांकेतिक मुद्रा का चलन किया, लेकिन दिक्कत यह है कि इन्होंने भी जो सांकेतिक मुद्रा थी उस पर कोई सरकारी या जो राज्य की तरफ से कोई साइन या चिन्ह जारी नहीं किया, इस कारण कई नकली मुद्राएं चलन में आ गई। ठीक है, तो इनकी अधिकतर योजनाएं असफल रही, इस कारण इसे पागल बादशाह भी कहा जाता है।
आठवां प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि विकास के लिए किस विभाग की स्थापना की थी? अमीर आ कृषि, अमीर आ कोही, अमीर आ प्रबंध या इनमें से कोई नहीं? सही जवाब है अमीर आ कोही। नौवां प्रश्न है, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किस सुल्तान के समय भारत आया? मुहम्मद बिन तुगलक, बलबन, इल्तुतमिश या अलाउद्दीन खिलजी? सही जवाब है मुहम्मद बिन तुगलक के समय अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भारत आया था। कब? 1333 में। और जो मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया और 1343 में राजदूत के रूप में कहाँ भेजा गया? चीन भेजा गया इब्न बतूता को। ठीक है, इब्न बतूता की किस पुस्तक में मोहम्मद बिन तुगलक के समय की घटनाओं का वर्णन है? फुतुहात आ फिरोज शाही, तहकीक आ हिंद, किताब उल रेहला या इनमें से कोई नहीं? सही जवाब है किताब उल रेहला में, जो कि इब्न बतूता के द्वारा लिखी गई थी। इस पुस्तक में मोहम्मद बिन तुगलक के समय की सभी घटनाओं का वर्णन है। किस सुल्तान की मृत्यु पर इतिहासकार बदायूनी ने लिखा है कि आखिरकार लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से? अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या गयासुद्दीन तुगलक? सही जवाब है मुहम्मद बिन तुगलक। मैंने बात की थी कि इसे रक्त पिपासु, पागल बादशाह भी कहते थे और लोग इसे परेशान हो गए थे, ये लोगों से परेशान हो गया था। इसी कारण जब इनकी मृत्यु हुई तो लोगों ने कहा आखिरकार लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से। बारहवां प्रश्न है, कौन ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला शासक था? फिरोज शाह तुगलक, बलबन, गयासुद्दीन तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी? सही जवाब है फिरोज शाह तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद में फिरोज शाह तुगलक गद्दी पर बैठा। ठीक है, कब बैठा? मृत्यु कब हुई थी? 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन को। फिरोज शाह तुगलक ने अधिकतर सभी करों को समाप्त कर केवल चार कर रखे, खराज, खुम्स, जजिया कर और जकात, ये चार कर रखे उन्होंने। लगभग 25 कर इन्होंने समाप्त कर दिए थे, ये चार कर इन्होंने रखे। तेरहवां प्रश्न है, फिरोज शाह तुगलक ने अनाथ मुस्लिमों, महिलाओं, विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता के लिए किस विभाग की स्थापना की? अमीर आ कोही, अमीर आ प्रबंध, दीवान ए खैरात या इनमें से कोई नहीं?
सही जवाब है दीवान ए खैरात। ठीक है, कृषि विकास के लिए अमीर ए कोही की स्थापना की थी। चौदह प्रश्न है, फिरोज शाह तुगलक ने दासों की देखभाल देखभाल के लिए किस विभाग की स्थापना की? अमीर आ कोही, अमीर आ प्रबंध, दीवान ए खैरात या दीवान ए बंदगान? सही जवाब है दीवान ए बंदगान। एक बात ध्यान ध्यान रखना कि फिरोज शाह तुगलक के समय सबसे ज़्यादा दास थे, लगभग एक लाख अस्सी हज़ार। मध्यकालीन भारत में इतने दास किसी भी सुल्तान के पास में नहीं थे, इस बात का ध्यान रखना। अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप गलत मत करना। पंद्रहवां प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक ने देवगिरी का नाम बदलकर क्या रख दिया था? दौलताबाद, खिजराबाद, दोआब या कुतुबाबाद? क्या रख दिया था? दौलताबाद। हम लोगों ने बात कर चुके हैं पिछले एक प्रश्न के अंदर, ठीक है। तो क्योंकि आप पहले तो दिल्ली से इन्होंने अपनी राजधानी दौलताबाद बनाई देवगिरी का नाम बदलकर, उसके बाद पुनः 1335 में कहा दोबारा राजधानी कहाँ बना दी, दोबारा दिल्ली ले आए। सोलह प्रश्न है, फिरोज शाह तुगलक द्वारा लिखित आत्मकथा है, इनके द्वारा लिखी हुई पुस्तक है आत्मकथा, तहकीक आ हिंद, फुतुआत आ फिरोज शाही, किताब उल रेहला या शाहनामा। तो सही जवाब है फुतुआत आ फिरोज शाही, ठीक है। किताब उल रेहला इब्न बतूता के द्वारा लिखी हुई किताब है, इसके अंदर मोहम्मद बिन तुगलक के समय के जो कार्य थे, घटनाओं का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, एल्फिंस्टन ने किसे सल्तनत युग का अकबर कहा है? अलाउद्दीन खिलजी, इब्राहिम लोदी, फिरोज शाह तुगलक या इल्तुतमिश? सही जवाब है फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। एल एल्फिंस्टन ने किसे कहा है? सल्तनत युग का अकबर किसे कहा है भाई? फिरोज शाह तुगलक को। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक या नासिरुद्दीन महमूद शाह? देखो पहले था फर्स्ट जिन्होंने स्थापना की गयासुद्दीन तुगलक, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक जौना खा, फिर फिरोज शाह आया, ठीक है। और जो अंतिम शासक था वो था नासिरुद्दीन महमूद शाह, ठीक है। उन्नीस सौ प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका शासन सबसे अधिक समय तक रहा? मोहम्मद बिन तुगलक, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश या अलाउद्दीन खिलजी?
जो सबसे ज़्यादा समय तक जिसका शासन रहा वो थे मुहम्मद बिन तुगलक का, ठीक है। मध्यकालीन भारत में सबसे ज़्यादा शासन रहा वो रहा मुहम्मद बिन तुगलक का। बीसवां प्रश्न है, भारत में पहली बार सांकेतिक मुद्रा किसके द्वारा चलाई गई? अलाउद्दीन खिलजी, हरिहर सेकंड, मुहम्मद बिन तुगलक या इल्तुतमिश? तो देखो सांकेतिक मुद्रा के बारे में मैं पहले बात कर चुका हूं, ये किन्होंने चलाई थी? मुहम्मद बिन तुगलक ने। दोस्तों अगर आपको वीडियो <coughs> अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं प्रतिदिन आपके लिए ऐसे gk questions लेके आता रहता हूँ, हम अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं जो आसान तरीका हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।